हेलो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कोरोना में परिच्छा को लेकर सीएम भुपेज बगहिल का ब्रेकिंग न्यूज आया हुगा है कि परिच्छा को किस परकार से करया जाना है कोरोना प्रोटोकाल कभी पालन होगा तो इसके जो परिच्छा है जो परिच्छा है या सालाओं की जो परिच्छा है उसको किस परकार से निप्टाना है जितने भी परिच्छा में आपने फाम भरे हैं उसकी क्या परिच्छा होगा या नहीं होगा कोरोना प्रोटोकाल तो इसके बारे में एक जबरदस्त ब्रेकिंग न्यूज निकले के सामने आया हुआ है आज की देट में आज का तारीक है पांच जन्वरी 2022 यहां पर ब्रेकिंग निकल के आया है कि कोरोना में परिश्वा को लेकर सीएम बोपेज भगेल का कड़ा निर्देश आया है तो परिश्वा होगा या नहीं होगा आगे मैं इसके बारे में बात करना वाला मैं हूँ हेमंत कुमार और आप देख रहे हैं आपका अपना हिंदी यूट्यूब चैनल सीजी जॉप साइंडेजु किस्न की इस वीडियो में मैं आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूं वीडियो में पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के सांसाथ आल नोट अब बहुत ही ज्यादा खतरनाक तरीके से हमारी चत्रीजगर में अपना पाउं पसारता हुआ नजर आ रहा है इस बीच में अभी बहुत से परिच्छा चाहे आप सीजी व्यापम की बात करें चाहे चीजी प्लेसी की बात करें या तो फिर करमचारी बोर्न बस्तर की बात करें या तो स्वास्ति भागते जितने भी विकेंसी आई हुई है बहुत सारे परिच्छाएं अगामी दिवस्त में होने ही वाली है तो इस संबंद में अब कोरोना बढ़ रहा है और यहां पर सभी जीला में धारा एको चमालिज जो है लागू हो चुका है तो लागू हो जो परिच्छा है उसमें कहीं न कहीं दखल देता हुआ नजर आ रहा है लेकिन यहां पर जो भूपेज भगेल 36 गड़ के बुख्यमंत्र भूपेज भगेल ने निर्देश दिया है कि जो भी परिच्छा है उसको किस प्रकास से कराया जाए इसको अधिकारियों से बहुत ज्यादा चर्चा किया इसका बैठक भी हुआ तो इस बैठक में निर्दाइ लिया गया है कि बहुत सारे जो निर्दाइ हैं जो मैं आपको इस पीडियों में बताने वाला हूँ तो मैं आपको भी इसकिन सार दिखा देता हूँ यहां पर ब्रेकिंग न्यूज आया हुआ आप लोग माढ़ियम से भी देखे होंगे यह सुझे होंगे अगर नहीं सुने हैं तो मैं बता देता हूँ कि आप लोगों का जितने भी प्रश्योगीता परिश्चा है ऑप जो कहीं करोकल को का पालन करते हुए परिश्चा होना ही चाहिए इस प्रकार से बिख्यमंत्री गुपेज भगरिन सरकार जो है गुपेज शरकार ओ कह रहा है कि परिष्छा जैसे भी हो ना चाहिए चाहिए सेंटर्स और क्यों ना बढ़ाया जाए तो इसके बारे में उन्होंने अधिकारियों से बात किया कोरोना का पूरा जायजा लिया कि किस जीले में कितना है कहीं कही को स्कूल भी बंद कर दिया गया है लेकिन यहां पर परिष्छा को ले करके एक सक्त निर्देश जो है अधिकारियों को दिया गया है तो कहीं न कहीं परिष्छा का जो सेंटर्स है वो बढ़ने वाला है मैं आपको दिखा देता हूँ सिधा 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 यहां पर लिखा ग और मैं आपको बता दूँ कि 36 गड़ में कोरोना का तीसरी लग जो लहर है वो आता हुआ दीख रहा है एक ही दिन में 1000 से ज़्यादा कोरोना की मरीज मिल रहे हैं जिससे बहुत ज़्यादा हरकम मिल रहा मचे लिया है और मुख्यमंतरी ने जो भुपेजबगर सरकार जो है अ मुरोद किया है कि जो तीसरी लहर के मद्दे नजर जो कोरोना प्रोटोकाल जारी किया जाए और मुख्यमंतरी ने अधिकारियों को यह भी निल्देज दिया है कि जो भी परिच्छा लिया जाए उसमें कोरोना प्रोटोकाल का पालन किया जाए और जितना हो सके परिच्छ जो केंद्र है उस परिच्छा केंदर को और बढ़ाया जाए ताकि कोरोना संक्रमन से बज़ा जा सके और यहां पर और भी जैसे आप जानते हैं कि चत्वीजगर के रायपूर फिल्हाल कोरोना का सबसे जादा गातक माना जा रहा है प्रभाविज सबसे बड़ा जीला माना ज तो इस बीच में आपको यही कहने वाला हूं कि यह जो परिच्छा है कही न कहीं भुपेश शरकार जो है यह परिच्छा को लेने के मूड में नजर आ रहा है क्योंकि जो भी परिच्छा है वो ज्यादा विलंबना हो कोरोना के चलते तो यहां पर कोरोना प्रोटोकाल का पाल लेकिन एक तरफ से स्वास्त को देखते हुए यहां पर मायनस मार्किन भी जरूरा आजाता है क्योंकि कुरोना भील्ड भड़ा के इलाके में जाने से संक्रमन का खत्रा बढ़ जाता है तो जब भी आप जाए एक्जाम देने तो अपने सांथ मास हैं सेनिटाइजर और दो बच की दूरी जो है आप जरू से बनाए रखे ताकि आप जब भी परिच्छा दिलायाता है तो संक्रमन से बच सके यहाँ पर तो मुख्यमंत्री ने वधिकारियों को निर्देश दे दिया गया है कि जो भी अगामी जो परतियोविता परिच्छा है उ तो क्या होता है लेकिन ये आज का ब्रेकिंग में उस पांच जन्मनी 2022 का है तो मैं साथ चाहा कि आपको जरू से इस बारे में पता होना चाहिए तो दोस्तों आज का वीडियो आपको कैसा लगा क्या ये जानकारी आपके लिए हेलफुल लगा अगर हेलफुल है तो आप इ चलिए आज किस वीडियो में इतना ही और किसी अच्छे कांटेंट के साथ किरसे मिलेंगे जग तक के लिए जय हिंद वंदे मातरम जय चाहतिस गड़